सी जनता, आप लोग कैसे हैं? पहली बात, क्या कल से कुछ सीख रहे हैं? ताज्जुब होगा नहीं? कभी सोचा था <laughs> कि मसीहत के अंदर एक ऐसा दौर आएगा जहां कन्वेंशन होते थे, जहां क्रूसेड्स होते थे, जहां वर्शिप कॉन्सर्ट्स होते थे, मैं खुद भी करता था, जहां बाइबल स्टडीज होती थी। एक ऐसा दौर आएगा जहां पे हमको डिबेट शो करना पड़ जाएगा और वो भी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर। अब आप सोच के देखिए, ऐसा करने का नौबत क्यों आ गया? तो जिसके चलते मैं चाहता हूं कि आप ये लाइन पढ़ लें। लिखा है कि मेरा मकसद इस तरह के प्रोग्राम को करने का, रैंडम डिबेट शो का ये कॉन्सेप्ट जो है, इस तरह के प्रोग्राम को करने का मेरा मकसद क्या है? तो मेरा मकसद ये है, ठोकरों के मनुष्यों को एक्सपोज करना। आपने ठीक पढ़ा, ठोकरों के मनुष्यों को एक्सपोज करना। तो मैं चाहता हूं कि सबसे पहले आपके लिए वचन मैंने कल भी पढ़ा था, अब मैं आपको डिटेल में आज देने जा रहा हूं। लूका की किताब उसका सत्रहवां अध्याय और वचन एक लिखा है कि फिर उसने यानी यीशु ने अपने चेलों से कहा, हो नहीं सकता कि ठोकरें ना लगे। इसका मतलब क्या है दोस्तों? इसका मतलब यह है कि ठोकरें लगेंगी। यीशु जी कहते हैं, अब जब मैं बाइबल को पढ़ता हूं तो मुझसे बाइबल कहती है यीशु के माध्यम से कि डैनियल ठोकर लगेगी। आप जब पढ़ते हैं तो आपको भी बता दूं कि आपको भी ठोकरें लगेगी। लेकिन वचन आगे पढ़िए, तीसरी लाइन कहता है, परंतु हाय उस मनुष्य पर जिसके कारण वे आती हैं। तो यहां पे जो डांट है ना, जिसको ठोकर लगी है उसको नहीं है डांट, डांट उसको दे रहा है यीशु, या उसको श्रापित कह रहा है, या हाय कह रहा है, या फिर उसको कर्सड कह रहा है, जिसकी वजह से ठोकर आती है, जिसके, जिस ऑनलाइन प्रीचर की वजह से ठोकर आती है, उस पास्टर के वजह से ठोकर आती है, उस अपोस्तल के वजह से, प्रॉफिट के वजह से, बिशप के वजह से, रेवरेंड के वजह से, Bible teacher, preacher, worshipper, musician, आप यीशु के जो प्रचार करते हैं ना, उन लोगों को जो गलत तरीके से आते हैं और लोगों को ठोकर का कारण बनाते हैं, यीशु उनको यहां डांट लगा रहा है। तो मैंने ये प्रोग्राम करने का क्यों तय किया? लिखा है कि ठोकरों के मनुष्यों को एक्सपोज करना, तो मैं इनको एक्सपोज करना चाहता हूं जो दूसरों के लिए ठोकरे के या ठोकरों के कारण बनते हैं।
मरकुस का किताब उसका नौ का फोर्टी टू, बयालीस, जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर विश्वास करते हैं किसी को ठोकर खिलाए तो उसके लिए भला यह है कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वह समंदर में डाल दिया जाए। एक और इसी का वचन है मत्ती अठारह का सात, ठोकरों के कारण, ठोकरों के कारण संसार पर हाय, ठोकरों का लगना अवश्य है, पर हाय उस मनुष्य पर जिसके द्वारा ठोकर लगती है। तो जिसके चलते ये लाइन रखा हूँ कि पहचानो इस ठोकर के मनुष्य को, पहचानो इस ठोकर के मनुष्य को। बात को समझ में आ गई, आप समझ गए? तो ये जो क्रिश्चियन रैंडम डिबेट शो है, मैं इसलिए ऐसा कर रहा हूँ क्योंकि कुछ तीन साल से ये ठोकर वाले लोग मेरे पीछे पड़े थे, मेरे अगेंस्ट में इन लोगों ने खूब वीडियो बनाई, मैं चुप रहा। मेरे जो हमारी जो टीम है, एमएमबी के जो लोग हैं, मेरे पास में जब व्हाट्सएप पे अनाप शनाप वालों की जब वीडियो भेजते थे तो मैं इनको कहता था इग्नोर करो, इग्नोर करो। लेकिन परमेश्वर की अगुवाई से, पवित्र आत्मा की अगुवाई से, और जब परमेश्वर की तरफ से ये प्रेरणा ऐसे प्रोग्राम को करने का जब अगुवाई हुआ, तब मैंने कहा ओके अब मैं करूँगा। तो जिसके चलते अब आपके बीच मैं आ चुका हूँ। तो जितने मेरे विरोध में वीडियो बनाते हैं, आप लोगों के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म दे रहा हूं मैं। मेरे पीठ पीछे वीडियो बनाने से बेहतर है आओ सामने। आप यूट्यूब पर, फेसबुक पर या सोशल प्लेटफॉर्म पे आप अपने अपने कमरे में बैठकर, जहाँ मैं नहीं रहता हूँ ना, आप अपनी मर्जी से जो चाहो बोल सकते हो। मुझे नालायक बोल सकते हो, मुझे लूसीफर का एजेंट बोल सकते हो, पता नहीं क्या क्या आप लोग बोलते हैं, वो सब बोल सकते हो, क्योंकि मैं वहाँ नहीं था। अब आपके अंदर अगर इतना गट्स है, अगर इतनी दम है और इतनी ताकत है और इतनी हिम्मत है, तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए है। ना किसी प्रकार का झगड़ा, ना किसी प्रकार की आ, क्या कहते हैं ना, आउट ऑफ कंट्रोल होना या गलत बातों को करना, ये सारी इजाज़त ना तो मैं आपको दूँगा ना मैं खुद करूँगा। इसको बड़े प्यार से और बड़े डिसिप्लिन तरीके से, अनुशासित तरीके से आप और हम, क्योंकि आपको शौक है ना मुझे ठीक करने का, <laughs> आपको शौक है ना किसी को ठीक करने का, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। देखिए ये नौबत ही नहीं आती अगर आप लोग सिर्फ प्रचार करते, गलत को एक्सपोज करते। लेकिन आप लोगों ने क्या किया, आप लोगों ने व्यक्ति को सामने रख दिया और मुझ जैसे आदमी को, <laughs> मुझ जैसे आदमी को। तो जिसके चलते मैंने कल भी कहा था, मैं आज फिर कहूँगा, यीशु का वचन मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जो जैसा बोएगा वो वैसा काटेगा।
तो ऐसे लोगों के लिए ये वचन है। और यहाँ पे क्या चल रहा है, लोग हैं, ओके नो प्रॉब्लम, जैसे ही मुझे आत-, आते हैं तो मुझे बताइएगा। आ, ये वचन आपके बीच में मैं रख रहा हूं। नीति वचन बारह का पंद्रह लिखा है कि मूढ़ को अपनी ही चाल सीधी जान पड़ती है, परंतु जो सम्मति मानता है वो बुद्धिमान है। अब इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन रख देते हैं, फिर बात करते हैं। Proverbs chapter 12 verse 15, the way of a foolish right in his own eyes, but he that hearkeneth unto counsel he is wise. और हेयरकेनेथ का जो, आ, एक और, आ, क्या कहते हैं खुलासा या ट्रांसलेशन या उसका खुलासा है रिस्पेक्टफुल अटेंशन। तो जो फुलिश होता है उसको लगता है कि उसके खुद की आंखों में या उसके खुद के दिमाग में मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, लेकिन जब वो सलाह ले लेता है और सीखता है तब वो बुद्धिमान बन जाता है। ये नीति वचन कह रहा है अपने तरीके से। तो जिसके चलते।